है गाइस वल्कम बैक तु दी चैनल कोकुनेट ओईल हो मस्टड ओईल हो ओलीव ओईल हो आमेंड ओईल हो तील का तेल हो हर तेल के हमें बैनिफिट्स कहीं न कहीं कुछ जादा कुछ कम पता होते ही है बट डियू नो कि कलुंजी ओईल के भी बहुत सारे पैनिफिट्स होते कि इतने सारे होते हैं कि दी बाम्रा type यह जब मुझे उसके भाड़े में पता चाला कि यह थ thief STEVE के इतने सारे फाइदे मैं कुछ पर भरोसा नहीं कर पा रही थी नौ और मैं कहा थी इतने सारे बैनिफिट्स है और मुझे कैसे नहीं पता बट अब मुझे पता है, तो मैं यह information आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ. So, without wasting any time, let's get started and make sure कि आपको यह content थोड़ा भी पसंद आया, तो like जिरू कर दीजेगा. So, सबसे पहले तो देखिए, आपको कलोंजी ओईल के जो भी properties है, वो पता होनी चाहिए, तो यह रहें कलोंजी ओईल की properties, अब properties को आप अर्राम से पॉस्ट करके पढ़ सकते हैं, आगे चलते हैं. अब आप यह सोचेंगे कि यार, अभी कलोंजी ओईल की इतने benefits पता चल गए है मुझे, जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, और properties तो अल्रेड़ी मैं बता चुकी हूँ, तो कौन सा तेल ले, क्योंकि मार्केट में मैंने देखा खूद कि अल्रेड़ी बहुत सारे कलोंजी ओईल अविलेपल है, तो कौन सा ले, वो आपको पता होना चाहिए, सिंप्ली नेचर शॉर का, अब मैं ऐसे क्यों पोल रही हूँ, वो पहले बताती हूँ, और फिर जब मैं बेनिफिट्स कवर करूंगी ना, तो आप आक्चुली मुझे ना, नीचे कॉमेंट बॉक्स में थैंक्यू लिखने वाले हो, क्योंकि बेनिफिट्स ही इतने है, मतलब सौ से भी ज़्यादा बीमारियों के लिए, परिशानियों के लिए, यह तेल उपियोगी है, तो यार ऐसा वैसा तो बिल्कुल नहीं होना चाहिए, अच्छा कॉलिटी वाला ही होना चाहिए, अगर आप चाहिए से कंज्यूम करो, शरीर पर लगाओ, बालों पर लगाओ, कोई साड़िफेक्ट यार उसको कोई भी ऐसा रिजल्ट आपको नहीं मिलना चाहिए कि यार, मैंने तो सोचा था, अच्छा कॉलोंजी ओई होगा और निकला ये, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा, इसलिए पहले मैं बता दू नेचर शौर का जो कलोंजी ओई है, ये कोल प्रेस्ट ओई है, तो ये बैनिफिट आपको अमेजिंग देगा, जब कोल प्रेस्ट ओई होते हैं वो क्या करते हैं, जितने भी उसकी अंदर नूट्रियेंट्स होते हैं, उन्हें लॉग करते हैं, उन्हें वैसे ही टिका कर रखते हैं, इसलिए कोल प्रेस्ट ओईल होना भी बहुत ज़ादा ज़रूरी है, इसके अलावा ये ट्रस्टेड है, डर्मोटोलिजिकली टेस्ट तो ऐसा नहीं कि यार मैं किसी टेल को ले रही हूँ, तो उसकी ओजर से मुझे ये तो नहीं हो जाएगा, वो तो नहीं हो जाएगा नहीं, यह सारी चीज़े देखो, तेल का ब्राइंड हमने मेक शॉर कर लिया, कि निचर शॉर कलोंजी और बेस्ट देता है, तो हमें ब्ल करो क्यों कि कई बार अपनी तरफ से रिसर्च करते हैं तो यह सो जाती है, तो उसकी में तरफ से तसल्ली कर दी हैं, तो अगर आप चाहें तो अपनी तरफ से भी तर देखेगा, आपको भी एंड में नेचर शॉर का कलोंजी ओं झाल जो प्रेस्ट वाला हम इने वाला आप तो चलिए फिर अब हम इसके benefits की बात करते हैं सबसे पहले pain relief बहुत अच्छा देता है जैसे अगर जोडों का दर्द हो कमर में दर्द हो हाथों पैरों में जहां पर भी दर्द हो आपको लगता है कि अर्थन का मौसम आ गया है यहां वहाँ दर्द होती ही रहता है simply इसकी मदद से massage चालू कर दो दीरे दीरे आप खुद आपके pain में relief पाओगे and second diabetes के लिए भी यह useful है तो आप इसे consume कर सकते हो अच्छे से रोजाना लेने से यह आपकी जो memory होती ना उससे भी यह enhance करती है उससे भी और sharp करती है तो अगर आपको लगता है कि कई ना कई आपका mind इतना अच्छे से आपका brain इतना अच्छे से काम नहीं कर रहा है तो आप अभी से लेना चालू कर दीजे कई बार आपने देखा होगा कि हम लोग बोलते हैं यार पेट में कीड़े होगे हैं इस टाइन में warm सो जाते हैं उसके लिए भी यह बहुत useful है इसका आप जो 7 करोगे ना यह इसमें भी बहुत ज़्यादा काम आएगा उसके बाद आजके हमारी भाग दोड़ वाली काम करता है और मैं अर्थराइटीस कैसे भूल सकति यह उससे भी क्योर करता है अचा इम्मुनिटी जो आज किल बहुत नॉमली एक चोटा मलब जो नया नया बोलना सिखा हुआ बेवी इम्मुनिटी सबसे आज कर पहले बोलना चालू करतेता है तो उससे इंप्रूफ करना करता है और रेगुलर कंसप्शन से यह किड्नी को भी प्रोटेक करता है इन फाक्ट इसका जब हम लोग रोस मसाज लेते हैं तो यह बोन्स के लिए भी बहुत यूसफूल कि कि बोन्स के लिए भी यह स्ट्रेटनिंग देता है और दातों के लिए भी यह उतना ही अच्छा हो जाती है तो सिंप्ली इसकी मदद से मसाज करना चालो कर दीजिए इसके अंदर जो अंटी बैक्टिरील प्रोपर्टी होती है न वह इन पिंपल आकने के जो भी जयम सोते है उनकी बाट लगा देते है अच्छा लाक्टिंग मॉम है जो अपने बच्चे को दूद पिलात है तो जो ब्रेस्ट फीडिंग का सिक्रेशन होता है यह उसमें भी बहुत ज्यादा यूसफुल है इतना ही नहीं मन्तली हम ओटों को हम लड़कियों को मेंस्ट्रियूल पेइन से गुजरना पड़ता है तो उसके लिए भी बहुत यूसफुल है जस्ट हमारे टमी अरिया जापर हमें होता है वह पर इससे मसाज लेना है या फिर नॉमल यह आप कंजूम कर सकते हो उससे जो यह मैंस्ट्रूल पीन होता है वो नहीं होगा और यह पाइल्स के लिए भी बहुत अच्छा है शर्माइए मत घबराइए मत पाइस को यह ऐसी बिवारी नहीं है जिसका लेने से लोग हसने चालो करतेते हैं पाइल्स में यह यूसफुल है अस्तमा हो उसे मैनेज करने के लिए अमीजिंग है इन फैक्ट हैपिटाइटीस के लिए भी अच्छा है आई साइड जो होती है उसे इंप्रूफ करने का भी यह काम करता है और कई लगता है ना एनर्ज बहुत कम है अच्छे से एनर्जी नी बन पा रही है कुछ करने का मन नी करता है तो यह एनर्जी को भी बूस्ट करता है इंप्ली यह बोलना चारी थी और सबसे बड़ी बात क्यांसर को मैनेज करना हो यह प्रिवेंट करना हो यह यूसफुल है तो नेचर शुर का यह 100% प आप गूगल करके कलोंजी ओयल के बेनिफिट तेखोगे ना तो मैंने जो बता है वो तो कुछ भी नहीं हो और भी है मतलब जितना मुझे इंपोर्टेंट लग रहा था कि हापको यह भी पता हो यह भी पता हो सारे मैंने बता दिये बट यह अप और गहरी खाई में जाओगे तो आपको और पता चलेगा तो अमेजिंग है यार मुझे तो लगता था कि यह कोकनट ओयल या अमेंड ओयल या ओलिव और यह सारे बेनिफिशियल होते पर इनसे कई गुना ज्यादा कोल प्रेस कलोंजी ओयल होता है सो मेक शूर की एक बर आप ट्राय करें और आपके बाल और रेगुलर अपने शांपू एंड कंडिशनल से अपने बालों को वाश करिये बिलीव मी आप अपने बालों के जो टेक्शर में बहुत अच्छा इंप्रूमेंट देखोगे अब देखिए मैंने आपको बेनिफिट्स भी बता दिये प्रॉपर्टी भी बता दिये ब्लै पहुत जाओगे पर्चेस पेज पर यह मतलब आमेजान पर नेचर शौर के ओफिशल वेबसाइट पर इजी ली अवेलेबल इमनलब ऐसे यूसफुल प्रोडॉडक को डफिनेटली इजी अवेलेबल ही होना चाहिए क्योंकि जो हमें इतनी सारी चीजों से बचाता है इतन अगर इसे इस्तिमाल करना अपने लाइफ में चालू करते चाहे इसे कुकिंग में यूस करे चाहे इसे बॉड़ी पर मसाज करे बालों में लगाए चेहरे पर लगाए या जैसे भी आप इसे यूस करना चाहते करें अपने लाइफस्टाइल में से अट करें धीरे धीरे ध आपको हो भी रहेंगी, वो भी सॉल हो जाएंगी, बठा, एक या दो दीन में कुछ नहीं होता, मैं पहले ही बतादू, इट टेक्स टाइम, कोई भी अच्छी चीज ना, एक या दो दीन में असर नहीं दिखाती है, तो पेशन्स जरूर रखिएगा, थोड़ा समय दीजेगा और एंजॉय करिएगा अपनी लाइफ को, तो चलिए फिर मिलते हूँ अगले वीडियो के साथ, तब तक ही लिए बाई-बाई-गाइस, टेक केर, और मेक शूर कि आपनी इस वीडियो को लाइक कर दिया, और लेट मेड़ो बिलो एं कॉमेंट बोक्स कि कैसा लगा आपको आज का ही वीडियो तिल देन, बाई-बाई गाईस, टेक केर